इस क्लास का अगर पूरा फ़ायदा उठाना है तो अभी जाकर के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर जो लिंक रखा है इसी वीडियो की, उससे इस वीडियो के ऊपर जो क्विज़ है ना उसको डाउनलोड करें। पहले क्विज़ को पढ़ें, सारे क्वेश्चंस को पढ़ें, उसके बाद एडिटोरियल को पढ़ते हुए क्विज़ को सॉल्व करते जाएं। आपका आरसी, क्लोज टेस्ट और एरर करेक्शन अपने आप मजबूत हो जाएगा। Hello and very good evening, मैं हूं आपका होस्ट अमन। आप देख रहे हैं Y T your English tutor को, जहां पे हर रोज़ इस तरह की एक्सरसाइज करके हम अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाते हैं हर लिहाज से। आज लेने वाले हैं the Hindu के सेकंड एडिटोरियल को, अ माइंडसेट प्रॉब्लम, बेस्ड है मनरेगा स्कीम के अंदर जो पैसे की कमी हो गई है गवर्नमेंट के पास, उसके ऊपर। फटाफट से शुरू करेंगे। अगर आप नए आए हो चैनल पे, ज़रूर सब्सक्राइब करना। टोटल पैकेज मैं प्रोवाइड करवाता हूँ, भले ही शाम में देरी से करवाता हूँ, but this video is a total package of thirty thirty minutes, जिसके अंदर आपकी इंग्लिश को हर लिहाज से अपने अटैक करेंगे। कह रहा है अ माइंडसेट प्रॉब्लम, सारी जो प्रॉब्लम है माइंडसेट की है। माइंडसेट क्या होता है? आपका दिमाग, आपकी सोच, सोचने का नज़रिया, ठीक है ना। अब किसके ऊपर है ये? कह रहा है on rural jobs scheme fund crunch. ये रूरल जॉब स्कीम, ऐसी स्कीम जॉब्स की जो है गाँवों के लिए, मतलब मनरेगा, उसमें जो फंड है ना, उसमें जो पैसा है, उसके क्रंच के ऊपर, उसमें कमी के ऊपर है बेस्ड, है ना। चलिए टाइटल पैराग्राफ से हमें मालूम चलेगा पूरा एडिटोरियल क्या कहना चाह रहा है। कह रहे हैं the government should use the MNREGAs as a means to spur the rural economy. जो सरकार है ना, उसको यूज़ में लेना चाहिए, इस्तेमाल में लेना चाहिए इस एम जी नरेगा स्कीम को एक मीन्स की तरह, एक जो कदम की तरह, किस चीज़ के, रूरल इकॉनमी, गाँवों की अर्थव्यवस्था को स्पर करने का। स्पर करना मतलब क्या होता है? किसी को उकसाना, बूस्ट करना, इंसाइट करना, इंस्टिगेट करना, सब इसके सिनोनिम्स हैं। आपने मेरे साथ सीखे हैं अगर आप एडिटोरियल्स फॉलो करते हो तो। मीन्स को आप क्या बोल सकते हो? और उपाय, कदम, है ना, जो मेजर्स हैं सब मीन्स ही होते हैं। फटाफट से टाइटल पैराग्राफ को पार्स करके हर वर्ड को उसकी औकात बताएं, ताकि आप ग्रामर को उस तरीके से सीख पाएँ जो कि बेस्ट वे है, हर वर्ड को उसकी जगह बता करके, ठीक है ना। एक छोटी सी समरी मैं आपको दे दूं। होता क्या है, अपने पास मनरेगा इस स्कीम के लिए अभी पैसों की हो जाती कमी। अभी स्कीम में होता क्या है, अपने गाँव में कुछ लोगों को रोज़गार देते हैं, एम्प्लॉयमेंट देते हैं। आप बोलते हैं खड्डा खोदो, कुछ जो है सड़कें बनाओ, तो उस रोज़गार के थ्रू जो है ना उनको थोड़ा जो मान लो अगर फसलें कम हो रही हैं, बरसात कम हो रही है, तो थोड़ा जो है उनको फ़ायदा मिल जाता है, सहारा मिल जाता है इस स्कीम के अंदर। अब इस स्कीम में इस साल फंड कम हो गया है, लोगों के पैसा देने के लिए सरकार के पास, स्टेट्स के पास फंड कम है। अपना एडिटोरियल ये कह रहा है आप माइंडसेट को बदलो, ये स्कीम लोगों को रोज़गार देने के लिए मत बनाओ, इस स्कीम के अंदर खड्डे खुदवाने और रोड बनवाने से आगे कुछ करो, उनको स्किल्ड लेबर बनाओ और ज़्यादा पैसे दो उनको, कुछ ऐसा काम करवाओ कि इस स्कीम के ऊपर आपके ऊपर बोझ नहीं आए, बल्कि इस स्कीम से लोगों को रोज़गार मिले, साथ ही साथ गवर्नमेंट का और देश का कुछ भला हो। खाली खाली खड्डे खुदवाने से क्या होगा, समझ रहे हो मेरी बात को? तो कुछ ऐसा काम करो ताकि हमारे पास वेल्थ क्रिएशन हो पूरी कंट्री के अंदर। इस स्कीम में जो पैसा हम खर्च करते हैं उसके उससे सामने हमें और जो है बेनिफिट्स मिले और कभी इन लोगों को देने के लिए पैसे की हमारे पास कमी ना हो। ये है इस एडिटोरियल की सोल। अब चलिए फटाफट से डिस्क्रिप्शन में जाएं, जा करके इस लिंक से देखो, सबसे पहला लिंक है, इससे आप इस जो है ना जो क्विज को डाउनलोड करें, फिर इस एडिटोरियल को खुद पढ़ें और फिर आए वीडियो पे। सही तरीका तो यही है सीखने का इंग्लिश को। चलिए शुरू कर रहा हूँ। It needs no reiteration that the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, which is also called M G NREGA, कह रहा has acted as insurance for landless laborers. कह रहा it needs, इसको ज़रूरत है, no reiteration, किसी रीआइट्रेशन की नहीं। रीआइट्रेशन क्या होता है? देखिए री मतलब फिर से, आइट्रेशन मतलब कहना। इस चीज़ को बार बार दोहराने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या दैट वो ये कि ये जो स्कीम है ना, जिसका ये पूरा नाम है, इसने एक्ट किया है, इसने काम किया है, कैसा? एज इंश्योरेंस, इंश्योरेंस के जैसे। अच्छा, किन के लिए? फॉर लैंडलेस लेबरर्स, उन लेबरर्स मजदूरों के लिए जिनके पास ज़मीन नहीं है। अच्छा, कब? ड्यूरिंग, दौरान, क्रॉप फेलियर्स, उस दौरान जब हमारी क्रॉप्स फसलें ख़राब हो जाती हैं। अच्छा, और किसके दौरान? एग्रेरियन क्राइसिस, ऐसे क्राइसिस के दौरान जो है रिलेटेड टू एग्रीकल्चर। अच्छा, और किस दौरान? पीरियड्स ऑफ स्ट्रेस्ड इकॉनमी, उस पीरियड के दौरान जिसमें अर्थव्यवस्था स्ट्रेस्ड होती है, दबाव में होती है। सिंपल सेंटेंस है, समझ गए आप? अर्थव्यवस्था के लिए बीमा का काम करता है ये स्कीम, ये कहने का मतलब है सेंटेंस का। सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें क्या हैं? रीआइट्रेशन, किसी चीज़ को दोहराना, बार बार किसी चीज़ को कहना। uh, दूसरी चीज़ अगेरियन, एगेरियन मैंने आपको बताया ना, अग्रेरियन होता है जो रिलेटेड टू एग्रीकल्चर हो, लैंड हो, ये एक एडजेक्टिव है। uh, तीसरी चीज़ आपने देखा ये मन, ये स्कीम का नाम है, इसके आगे एस लगा हुआ है, फिर भी मैं इसके आगे हैज़ लगा रहा हूँ, प्लूरल होना चाहिए ना ये। देखिए प्लूरल नहीं है, अगर आप थोड़ी सी भी समझ लगाओगे, स्कीम का नाम है, सिर्फ इसके आगे एस लगा हुआ है, तो ये तो आपने सिंपली देख करके बता दोगे कि सर ये तो स्कीम है, इसका नाम ही ऐसा है, इसके आगे एस लगा हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे हैज़ लगा रहा हूँ, हैव नहीं लगा रहा हूँ। पर कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनको देख करके आपको लगेगा नहीं है, जैसे मीजल्स, रिकेट्स, मम्प्स, एड्स, ये सारे के सारे जो नाउन्स है ना, ये सारी की सारी बीमारियां हैं एक्चुअल में जो सिंगुलर हैं पर देखने में लगती हैं अपने को प्लूरल। ये आपने नाउन एरर वाले पार्ट में मेरे साथ सीखा था, जिन लोगों ने सीखा उनको पता है, जिन्होंने नहीं सीखा मैं यहाँ वीडियो डाल देता हूँ, जरूर से नाउन को जो है ना बेसिक लेवल से पढ़ें। तो इन सब के आगे भी हमेशा वर्ब की सिंगुलर फॉर्म आती है। Rickets, rickets is a very dangerous disease, rickets are नहीं है ना। AIDS has been spreading, have been spreading नहीं, भले ही एस लगाओ, ये सिंगुलर है। पहला आज का रूल नोट डाउन करें। चलिए कह रहा है with the ongoing economic slow down के साथ ही, विद मतलब साथ में, जो अभी चालू है करंट में है, ऑनगोइंग है, इकोनॉमिक स्लो डाउन के, आर्थिक मंदी के, कह रहा है इसके साथ में ही। आगे कह रहे resulting in depress economy rural wages. अब ध्यान दें आप, ये अचानक से रिजल्टिंग क्यों आ गया? कह रहे इकोनॉमिक स्लो डाउन जो कि रिजल्ट कर रहा है, आप ऐसा भी लिख सकते थे which is resulting, जिसका जो जो रिजल्ट आ रहा है, जो परिणाम आ रहा है, डिप्रेस्ड दबी हुई रूरल वेजेस, गाँवों में मजदूरियाँ, है ना, जिसके परिणाम में गाँव में मजदूरियाँ कम मिल रही है। कह रहे और and the lack of adequate opportunity to work, और जो कमी है ना, लैक है, शॉर्टेज है पर्याप्त अपॉर्चुनिटी की जो है काम के लिए, अपॉर्चुनिटी टू वर्क के लिए। कह रहे इसके साथ में ही हुआ क्या, the MNREGA has provided much needed succour and this explains why demand for it has peaked. कह रहा है जो स्कीम है ना, इसने प्रोवाइड कर दिया है वो सकर, वो सपोर्ट, वो रिलीफ, वो राहत जो थी मच नीडेड, जिसकी थी बहुत ज़रूरत। और कह रहा है ये चीज़ एक्सप्लेन करती है क्यों, वाई डिमांड जो है ना फॉर it, इसके लिए, किसके लिए, मनरेगा स्कीम के लिए, इसके लिए हैज़ पीक्ड, ये पीक कर चुकी है, एकदम आसमान की ऊंचाइयों में पहुंच चुकी है in the last few months, पिछले कई महीनों के दौरान। और कहाँ पे, across various parts of the country, जो कंट्री है, देश भर है, उसके पूरे पार्ट्स में अलग अलग जगहों पे। आप इसी अप्रोच से कितना भी लंबा सेंटेंस हो उसको पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा इस अप्रोच को ना आप कॉपी करने की कोशिश करें, भले कॉपी कैट बन जाए आप, कोई बात नहीं, बुरा ना माने, पर कॉपी करके आप किसी भी सेंटेंस को इस अप्रोच से पढ़ सकते हैं। सेंटेंस लंबा है, रिपीट करके देख लें अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो। सेंटेंस में देखने वाली चीज़ ये की है सकर, सकर का मतलब होता है सपोर्ट, रिलीफ और हेल्प, पर ऐसा सकर, ऐसा सपोर्ट, ऐसी रिलीफ जो आपको मुसीबत के टाइम मिले, समझ गए, मुसीबत के टाइम। ये लैक ऑफ का मतलब कमी होती है, इसको आप शॉर्टेज बोल सकते हो, स्कैरसिटी बोल सकते हो। ऊपर आपने एक वर्ड देखा था क्रंच, वो भी इसका सिनोनिम है। बढ़े आगे, the reports, the report that, कह रहा वो रिपोर्ट जो कि दैट क्या कहती है, fifteen states have already overshot budgets, पंद्रह राज्य है ना, फिफ्टीन स्टेट्स, वो पहले ही हमें ओवरशॉट कर चुके हैं अपने बजट को। ओवरशॉट करने का मतलब क्या है, पार कर जाना। पंद्रह राज्य पहले ही अपने बजट को पार कर चुके हैं। फॉर the schemes implementation, इस स्कीम के अमलीकरण के लिए, इंप्लीमेंटेशन के लिए, कह रहे जो रिपोर्ट है ना। और दूसरी क्या चीज़, many have not been able to pay wage dues, और बहुत सारे स्टेट्स नहीं रहे हैं एबल, नहीं हुए हैं एबल किस काम को करने के लिए, पे करने के लिए मजदूरी जो है बकाया। कह रहे जो रिपोर्ट है ना, अब इसकी वर्ब आ गई शुड, ये रिपोर्ट should होनी चाहिए एक कॉज, एक कारण, फॉर कंसर्न चिंता का। समझ गए, सेंटेंस ऐसा बनाए, सब्जेक्ट है ये रिपोर्ट, वर्ब है इसकी शुड, ये बीच में दैट लगा के इसने बताया है। दो चीज़ें रिपोर्ट बताती है, पहली चीज़ तो बहुत सारी स्टेट्स ने एक्सीड कर दिया है बजट को, और दूसरा बहुत सारी जो है अपनी जो है वेजेस को पे नहीं कर पा रही हैं। ओवरशूट वर्ड को नोट करें, ओवर का मतलब जनरली यही होता है, ओवरवेट मतलब वेट जिसका ज़रूरत से ज़्यादा हो, ओवरशूट मतलब जिसने ज़रूरत से ज़्यादा शूट कर दिया हो, यूज़ कर दिया हो, किसी चीज़ को एक्सीड कर दिया हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Has been, have been plus में एक एडजेक्टिव, अच्छे से आप जानते हैं क्या होता है, बहुत बार मैं बता चुका हूँ, वीडियो में भी अलग से समझा चुका हूँ, डाल देता हूँ यहाँ, जिन्होंने नहीं सीखा सीखें। हैज़ बीन, have been के सभी यूसेस को। चलिए कर compounding the situation is the fact. कह रहे जो कंपाउंडिंग है ना, अब देखो कंपाउंड करना, बिल्कुल आप वो चक्रवृद्धि ब्याज वाला जो फॉर्मूला है कंपाउंड इंटरेस्ट का, मैथमेटिक्स पढ़ते हो, उससे इसको रिलेट करो। क्या होता है उसमें? Compound interest. तो कंपाउंड मतलब चक्रवृद्धि, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर। तो कह रहा है कंपाउंडिंग the situation, इस सिचुएशन को आगे से आगे बढ़ाने वाला, is the fact, वो फैक्ट है दैट वो ये कि the centre is on the verge of running out of funds. जो हमारा सेंटर है ना वो वर्ज पे है, कगार पर है, वो रन आउट होने से, ख़त्म हो जाने से फंड्स की, समझ रहे हो? मतलब और बुरी जो सिचुएशन ये हो रही है सेंटर के पास, वो कगार आ गई है जब पैसे ख़त्म हो रहे हैं। सेंटेंस में देखने वाली चीज़ है कंपाउंडिंग वर्ड, आप मैंने आपको समझा दिया है, आप इसको कॉम्प्लिकेटिंग भी लिख सकते हो। इसके लिए एक बहुत अच्छा वर्ड है एक्सेसबरेटिंग। इसका मतलब क्या होता है? बुरी चीज़ को और बुरा बना देना, समझ गए? वर्ड को नोट करें, इंपॉर्टेंट वर्ड है एक्सेसबरेटिंग। चलिए दूसरी चीज़ ऑन the verge of ये और ऑन the brink of, दोनों का मतलब एक ही होता है। आपने मेरे साथ इस जो ना फ्रेज को कई बार देखा है, मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ ताकि आपको याद आए। The situation is on the brink of और on the verge of war. कह रहे सिचुएशन है आ गई है कगार पे एक वॉर की, मौत जो वॉर है वो होने ही वाली है, ऐसी कगार आ गई है। He is on the brink of या on the verge of madness, वो पागलपन की कगार पे आ गया है, ब्रिंक पे या वर्ज पे पागलपन के आ गया। इस तरह से इस फ्रेज को आप यूज़ करते हैं। बहुत बार बता चुका हूँ, सिर्फ आपको यहाँ पे ना रिवाइज करवा रहा हूँ। चलिए, run out is a phrasal verb. Phrasal verb मतलब खबरी। खबरी का मेरा एक चैनल है, वहाँ पे मैंने बीस पार्ट्स अभी तक अपलोड कर दिए हैं, दस दस पाँच पाँच मिनट के ऑडियो फॉर्म में। सारी फ्रेजल वर्ब्स इंपॉर्टेंट मैं आपको करवा रहा हूँ, उसके नोट्स टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाते हैं। चलो आपका क्वेश्चन है ना अक्सर खबरी कैसे खोलते हैं, एक बार मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। जाओ चैनल के ऊपर, देखो चैनल पे गए आप, जस्ट ए मिनट, यहाँ चैनल पे जाकर के आपने ये देखो डिस्क्रिप्शन में गए, यहाँ पे देखो सबसे पहला लिंक तो है अपने क्विज का, उसके बाद जो सेकंड लिंक आएगा ना five minute English speaking lessons new audio publish, ये खबरी पे क्लिक करोगे ना खबरी ऐप खुल जाएगी। अगर आप ऐप नहीं है तो डाउनलोड हो जाएगी प्ले स्टोर में जाकर के। मेरा चैनल सीधे खुलेगा, वहाँ पर आप जा करके एक एक वीडियो को एक्सेस कर सकते हो। इनके नोट्स कैसे मिलेंगे इन ऑडियोज़ के, आप टेलीग्राम चैनल पर जाएँ, देखिए टेलीग्राम चैनल, यहाँ पे चैनल में टाइप करें सर्च के अंदर hash tag official Y T no chats, जैसे ही आप ये डाल टाइप करेंगे ना ये चैनल आ जाएगा। इसमें सारे नोट्स पड़े हैं फ्रेजल वर्ब्स के, फ्रेजल वर्ब्स के, रोज़ के वोकेबुलरी शीट्स के, सब चीज़ें इसके अंदर पड़ी हैं, जा करके डाउनलोड करें, ठीक है ना। यूज़ लें इन चीज़ों का, आपके लिए रखा है, आप इसको यूज़ ही नहीं लेते हो। चलिए, run out is a phrasal verb, किसी चीज़ का खत्म हो जाना is running out. कह रहे this problem was not expect unexpected, ये जो प्रॉब्लम थी ना ये थी नहीं अनएक्सपेक्टेड, हमें नहीं लगता था ये नहीं होगा, हमें सबको मालूम था ये होने वाला है, अनएक्सपेक्टेड नहीं थी ये चीज़। चलिए, कह रहे वाइल इन एब्सोल्यूट टर्म्स, जबकि एब्सोल्यूट टर्म्स में, एब्सोल्यूट मतलब एकदम पक्का बोलूँ ना उसको बोलते हैं एब्सोल्यूट। कह रहे जहां पक्के टर्म्स में या पूरे अच्छे तरीके से the allocation for the scheme in the budget presented in July two thousand nineteen were higher compare to the previous financial year. जो एलोकेशन थे ना, देखिए एलोकेशन क्या होता है, गवर्नमेंट आपके लिए फंड जो है ना किसी स्कीम के लिए अलग से रख देती है, बोलती है इसको हम पचास हज़ार करोड़ देंगे इस साल के लिए, तो उसको बोलते हैं एलोकेशन। देंगे नहीं, बाद में देंगे जब देंगे, सिर्फ वादा करना उसको कहते हैं एलोकेट करना। कह रहा है एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करें ना तो जो एलोकेशन है ना, जो फंड्स इसके लिए घोषणा हुई थी इस स्कीम के लिए इस बजट में जो कि प्रेजेंट हुआ था जुलाई उन्नीस में, वो एलोकेशंस हायर थे, ज़्यादा थे कंपेयर टू, अगर कंपेयर करें उनको प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर्स, पिछले साल के एलोकेशन से, समझ गए। एब्सोल्यूट टर्म्स में तो वो थे ज़्यादा, कह रहा है लेकिन the outlay fell in relative terms, जो आउटले था ना, अब आउटले क्या होता है, एलोकेशन करने के बाद जब आप एक्चुअल में पैसा देते हो वो होता है आउटले। तो जो एक्चुअल में पैसा मिला ना वो फेल, वो गिर गया इन रिलेटिव टर्म्स, तुलनात्मक रूप से, और कैसे, as a percentage of overall allocation, एक परसेंटेज के तौर पे टोटल एलोकेशन के। अब थोड़ा लाइन का मतलब जो है ना गहरा है। मान लो पिछले साल इसने सौ रुपये दिए, समझ गए, इस साल इसने बोला मैं एक सौ दस रुपये दूंगा या एक सौ पचास रुपये दूंगा, ठीक है, एलोकेशन तो बढ़ गई, पर लेकिन पिछले साल इसने सौ रुपये का नब्बे परसेंट आउटले भी दिया था, सौ रुपये बोल करके नब्बे रुपये वास्तव में दिए भी थे, तो नब्बे परसेंट आउटले था ना। इस बार इसने आउटले को नब्बे की जगह अस्सी परसेंट पे ले आया, डेढ़ सौ का अस्सी परसेंट कितना हो गया, एक सौ बीस रुपये। तो मतलब पैसे ज़रूर ज़्यादा दिए पर परसेंटेज तौर में पिछले साल से कम पैसे थे आउटले के हिसाब से। थोड़ा ध्यान से समझे इन चीज़ों को, खाली ट्रांसलेशन करने से कुछ नहीं होगा। आउटले एक फ्रेजल वर्ब है, वैसे फ्रेजल वर्ब होती है ले आउट, ले आउट मतलब पैसे को खर्च करना, वहीं से फ्रेजल वर्ब निकली है। He is a miser, बहुत कंजूस आदमी है। He does not even lay out on necessary things, जो ज़रूरी चीज़ें हैं ना उस पर भी वो ले आउट नहीं करता है, पैसे को खर्च नहीं करता है। खबरी भी आप मेरे साथ ये फ्रेजल वर्ब को सीख चुके हो। The outlay was also lower, जो आउटले था ना वो भी कम था, then the actual expenditure, जो एक्चुअल एक्सपेंडिचर था उसकी तुलना में, इन the previous year, पिछले साल के दौरान। कह रहा which indicated, जो इंडिकेट करता है, इशारा करता है, the importance, इसकी महत्वपूर्णता को, किसकी, ऑफ the scheme, scheme की, और किस काम में, in arresting rural distress, arrest करने में, कंट्रोल करने में, रोक देने में गाँवों में जो डिस्ट्रेस है, जो बेचैनी है अर्थव्यवस्था के अंदर गाँवों की, समझ गए। देखो पिछले साल में जो एक्सपेंडिचर एक्चुअल हुआ था ना उससे कम जो पैसा है इस साल गवर्नमेंट ने रिलीज किया है। इसके सामने साफ साफ हमें दिख रहा है कितनी इंपॉर्टेंट ये स्कीम है इसका मतलब, और कितना गांवों के अंदर इसके अंदर जो है डिस्ट्रेस को अरेस्ट करने में कामयाब रही है। डिस्ट्रेस होता है जब आप बहुत एकदम बेचैन हो जाओ ना, तो डिस्ट्रेस में आ जाते हो, एंक्शियस हो जाते हो आप, जो है एकदम एजिटेटेड कंडीशन में आ जाते हो। अरेस्ट करना आप जानते हैं, किसी को अरेस्ट करते हैं, कंट्रोल में लेते हैं, हिरासत हिरासत में लेते हैं, कर्ब करते हैं। बढ़े आगे चलिए।
M G NREGA has been in place for more than a decade. ये जो स्कीम है ना, ये रही है इन प्लेस। इन प्लेस मतलब अपनी जगह पे। इन प्लेस हर वो चीज़ है जो जहाँ होनी चाहिए वो वहाँ है। एम जी नरेगा स्कीम विद्यमान है, एग्जिस्टिंग है, इन प्लेस है, मोर देन ए डेकेड, एक डेकेड से ज़्यादा, एक दशक से ज़्यादा के लिए। कह रहे the present central government's approach has been to treat is as secondary scheme. जो हमारी प्रेजेंट सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, उसकी अप्रोच क्या है, वो रही है क्या, इसको ट्रीट करने वाली कैसे, एक सेकेंडरी स्कीम की तरह। ऐसी स्कीम जो फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है आपकी, सेकेंडरी स्कीम है। अब देखो कैसे, कह रहे that can not be done away with, जो कि नहीं की जा सकती, डन अवे विद। अब ये do away with या डन अवे विद आपने फ्रेजल वर्ब फिर मेरे साथ खबरी पे देखी है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, किसी चीज़ को एलिमिनेट कर देना। तो ये जो है ना हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रोच हमेशा से रही है इसको इस तरह से ट्रीट करने वाली। सेकेंडरी स्कीम है जिसको हम ख़त्म भी नहीं कर सकते, है ना। चलिए, several studies have pointed to, ये ध्यान से नोट डाउन करें, डन अवे विद या do away with, किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, फ्रेजल वर्ब है ये। कह रहे बहुत सारी स्टडीज़ पॉइंट आउट कर चुकी है it's effect, इसके असर को on the lives of rural poor, जिंदगियों पे गांवों में रहने वाले गरीब लोगों की, ठीक है। और कैसे, by providing employment in the agriculture off season, provide करवा के एम्प्लॉयमेंट को, रोजगार को एग्रीकल्चर कृषि के ऑफ सीजन में। ऑफ सीजन क्या होता है, जब खेती नहीं हो रही है, है ना। और कैसे, offering alternative jobs during the years of lean agriculture growth, offer करके ऐसी जॉब्स को, ऐसे रोजगार को जो अल्टरनेटिव है, अलग है, वैकल्पिक है, दौरान उन सालों के जिसमें एग्रीकल्चर ग्रोथ लीन होती है। लीन मतलब बहुत पतली, बहुत कम। और किस तरह से, as a safety net for safety net during crop failures, एक सेफ्टी नेट की तरह, एक सुरक्षा जाल की तरह दौरान फसलों की नाकामयाबी के। क्रॉप फेलियर मतलब मानसून नहीं हुआ, कोई ऐसी बड़ी ट्रेजेडी हो गई जिसकी वजह से फसलें तबाह हो गई, क्रॉप फेलियर्स। इस तरह से सेवरल स्टडीज़ ने पॉइंट टू किया है। देखो इस सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें क्या है, पॉइंट के बाद में हमेशा टू लगता है। खबरी पे ये अपने तीस पार्ट हो जाएंगे ना, अभी बाईस पार्ट हो गए, इक्कीस पार्ट। उसके बाद मैं शुरू कर रहा हूँ फिक्स प्रेपोजिशंस। कौन सी वर्ब के बाद कौन सी प्रेपोजिशन हमेशा फिक्स होती है, जैसे पॉइंट के बाद टू होती है, अबाइड के बाद बाय होती है, तो ज़रूर से फॉलो करें इसको। पॉइंट के बाद टू हमेशा आप देखोगे। ऑफ सीजन आप जानते हैं, ये बाय प्रेपोजिशन के बाद में वर्ब की I N G form आएगी। हर प्रेपोजिशन अपने बाद वर्ब अगर लेती है तो जेरेंड फॉर्म में लेती है, तो by providing and by offering दोनों जगह वर्ब की I N G form. Cloze test में बहुत काम आती है ऐसी चीज़ें। कह रहा researchers have also found, researchers को ये भी मिला है, उन्होंने ये भी पाया है दैट वो ये कि large proportion of those availing the scheme are from eighteen to thirty age group.
कह रहे एक लार्ज प्रोपोर्शन, प्रोपोर्शन क्या होता है? रेशो, अनुपात, हिस्सा, पार्ट। कह रहे एक बहुत बड़ा हिस्सा है ना ऑफ those, उन लोगों का जो अवेल कर रहे हैं, जो फ़ायदा उठा रहे हैं स्कीम का, इस the scheme का। कहाँ से कहाँ से है वो? From the eighteen to thirty age group, इस एज ग्रुप के हैं वो। कह रहा which suggest, जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा करता है, सजेस्ट करता है इस चीज़ को, दैट वो ये कि this has addressed problem of youth employment, इसने एड्रेस किया है, संबोधित किया है उस प्रॉब्लम को जो है यूथ की बेरोजगारी की। और देखो आगे कह रहा है विच, जो कि अकॉर्डिंग टू हिसाब से ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स, सरकारी आंकड़ों के, has peaked in recent year, peak कर चुकी है, अपनी ऊंचाइयों को छू चुकी है आ जो रिसेंट के हाल के जो ईयर्स हैं उनके दौरान। किसकी बात कर रहे हैं हम? यूथ एम्प्लॉयमेंट की। सेंटेंस ज़रूर लंबे हैं पर बच्चों की तरह लिखे हुए हैं, थोड़ा सा आप सिस्टमेटिकली चलो ना, अब वो कहीं भी जो है ना वो नहीं आएगी। अब देखो ये विच किसके लिए आया है? इसके एंटीसीडेंट के लिए आया है। कौन है यहाँ पे? Youth employment. तो यूथ एम्प्लॉयमेंट जो है ना वो पीक कर गई है। अब यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है विच किसके लिए आया है। अब यहाँ पे विच किसके लिए आया है? Which suggest, ये रिसर्च है ना, ये रिसर्च के लिए यहाँ पे विच आया है। ये बता रहा है कि रिसर्च सजेस्ट करती है कि एड्रेस जो है ना इसने की है यूथ की अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को। थोड़ा सा ध्यान दोगे आराम से आप समझ जाओगे। अब देखो यहाँ पे एक छोटा सा है ना कॉन्सेप्ट है, मैं इसको मिसप्रिंट बोलूँगा क्योंकि ये गलती नहीं है, जनरली the Hindu के एडिटोरियल्स इस चीज़ को जानते हैं। अवेल और ऐसी कई ऐसी वर्ब्स हैं जिनके बाद आप हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को यूज़ करते हैं। गोल्डन ग्रामर सीरीज़ के पार्ट टू में सभी मेंबर्स ने आज देखा भी है, रूल नंबर एक यही था, रूल नंबर दो मैंने आपको बताया था कैसे किन वर्ब्स के बाद हमेशा आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज़ करना है। जैसे एग्जांपल देता हूँ अवेल वर्ब का ही, she availed the pension benefit. Avail करने का मतलब क्या होता है? फ़ायदा उठाना। उसने फ़ायदा उठाया, उपयोग में लिया पेंशन के बेनिफिट्स को। अब ये सेंटेंस है ना टेक्निकली गलत है, क्योंकि अवेल जो है ना वो अपने बाद एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लेती है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है? शी का हर सेल्फ, ही का हिमसेल्फ, दे का देमसेल्व्स, you का your self, है ना। तो यहाँ पे she availed reflexive pronoun herself the pension benefits, इस तरह से लिखा जाता है और आपको लिखना है, एग्जाम पर्पज से मैं आपको बता रहा हूँ। वैसे टेक्निकली अगर आप आर्टिकल्स में देखोगे तो अवेल के बाद छोड़ देते हैं जनरली, पर अपने को तो प्रॉपर ग्रामेरियन के हिसाब से चलना पड़ेगा ना अपने जो एग्जाम कॉन्टेक्स्ट में, तो अवेल के बाद हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को यूज़ करना है। अब ऐसी और भी वर्ब्स हैं, अकेली नहीं avail. Enjoy, we enjoyed in the party नहीं होगा, we enjoyed ourselves in the party, she enjoyed herself in the party, है ना। इसी तरह से present, he presented himself in front of the जज, she absented herself in the from the class, they introduced themselves to the to the crowd, The host said us to help ourselves. Help ourself, help himself का मतलब क्या होता है? अपनी खुद की मदद करें, आप जो है खुद अपने खाने को परोसें, हेल्प योरसेल्फ करें, है ना। तो ये सब के सब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस है। आपने गोल्डन ग्रामर सीरीज में देखा है, थोड़ा सा उसको मैं रिवाइज करवा रहा हूँ, जो लोग अपने मेंबर्स नहीं है उनके लिए बता रहा हूँ। गोल्डन ग्रामर सीरीज जिसके अंदर हम एक क्रैश कोर्स कर रहे हैं, सारे ग्रामर रूल्स को एक डेढ़ महीने के अंदर ना मोटा मोटा सीख लेंगे, ताकि हमारे जो बेसिक क्वेश्चन है इंग्लिश के हम सोल्व कर पाएँ। मेंबर्स के लिए हैं, आप जा सकते हैं चैनल पे प्लेलिस्ट सेक्शन के अंदर, ये देखो इस सीरीज़ पड़ी है स्पेशल वीडियोस। स्पेशल वीडियोस में अगर आप मेंबर हैं तो आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। नो वीडियोस मैंने अभी तक डाल दी है। ज्वाइन करना हो तो वो भी आपको पता है, जा करके Join Button पे, ये देखो Join Button है, क्लिक करें, जो मेंबरशिप प्लान लेना हो वो आप प्लान ले सकते हैं, लवर्स वी आई पी एक्सक्लूसिव, है ना। बुरा ना माने जो लोग पे नहीं कर रहे हैं, आप सोच रहे हो हमें नहीं मिल रही है, भाई ये लोग एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं, छुट्टी लेकर के बना रहा हूँ मैं। आप लोगों को ये वीडियोस ग्रामर वाली कुछ महीनों के बाद अवेलेबल कराऊंगा, कुछ महीनों के बाद, है ना, जब ये पूरी सीरीज़ हो जाएगी। आगे बढ़ें, चलिए कह रहा है बिसाइड्स, इसी के साथ other studies have also shown, दूसरी स्टडीज़ भी ये दिखा चुकी हैं दैट वो ये कि M G NREGA has improved agriculture productivity. ये स्कीम है ना, ये इम्प्रूव कर चुकी है एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को, हमारे कृषि के अंदर उत्पाद को, कहाँ पे, where it had been implemented properly, जहाँ पे इसको पैसिव वॉइस में इम्प्लीमेंट किया गया था प्रॉपरली, सही तरीके से। समझ गए, पैसिव वॉइस है ये, जहाँ पे सही तरीके से इसको लगाया गया था वहाँ वहाँ एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। कह रहे the scheme by now should have been an ideal vehicle. कह रहे जो स्कीम है ना अभी तक हो चुकी होनी चाहिए थी, एक आइडियल, एक आदर्श, एक बिल्कुल परफेक्ट व्हीकल, एक ऐसा साधन किस चीज़ का, फॉर रूरल डेवलपमेंट, गाँव में विकास का। And not just a fall back option, और ना सिर्फ एक ऐसा ऑप्शन जो है फॉल बैक का, आपके बैकअप का, आपके प्लान फेल हो जाए उसका। समझ गए। तो स्कीम को ना अभी तक ये आइडियल व्हीकल बन जाना चाहिए था रूरल डेवलपमेंट का। सेंटेंस में देखने वाली चीज़ क्या है, should have been. मैं आपको शायद दस से बारह बार बता चुका हूँ एडिटोरियल्स के दौरान ये कैसे बना हुआ है। जिन लोगों को याद है एक सेंटेंस should have been पे मुझे भी बना करके दिखाओ, मुझे पता लगे कितने लोग जो है ना ग्रैस्प करते हैं एक्चुअल में। Should have been क्या होता है, एक सेंटेंस खाली बना करके अभी कॉमेंट सेक्शन में डालें। व्हीकल वही है, ऊपर आपने मीन्स देखा, मेजर देखा, किसी कोई कदम को हम बोलते हैं व्हीकल, है ना। फॉल बैक क्या होता है, फॉल मतलब गिरना, बैक मतलब पीछे। जब आप नाकामयाब हो जाते हैं, आपका प्लान जो फेल हो जाते हैं, तब आप एक ऐसा ऑप्शन लेके आते हो जो आपको बचा ले। तो ये बैकअप ऑप्शन हो गया आपका, कन्वीनियंस हो गई आपकी, एक्सपीडियंसी होगी। कल आपने देखा था ना एक्सपीडियंसी। कह रहा है it could also improve rural workers, साथ ही साथ ये इवॉल्व कर सकता है, शामिल कर सकता है गांव के वर्कर्स को इन स्किल्ड वर्क, ऐसे वर्क में जो स्किल्ड है, जिसमें थोड़ी सी कला की ज़रूरत है। And pay them more wages, और पे कर सकता है उनको और ज़्यादा मजदूरी for asset creation, asset creation के लिए। असेट होती है पूंजी, क्रिएशन होता है निर्माण। असेट क्रिएशन मतलब कोई ऐसी चीज़ बनाओ देश के लिए जो देश के काम आए, है ना। ऐसे कुछ काम करवाओ जिसमें स्किल्स की ज़रूरत हो और साथ में कुछ ऐसा बनाओ देश के लिए कुछ असेट्स क्रिएशन हो जाए तो और वेजेस मिले। Beyond just roads, wells and check dams. और असेट क्रिएशन कैसा है? पार सिर्फ रोड्स के, कुओं के और बांधों के। मतलब कुएं, रोड, बांध तो बहुत बना लिया आपने, कुछ असेट क्रिएशन कराओ देश का। फोर जी टावर लगवाओ, फाइव जी टावर इनसे, स्किल्ड वर्क इनसे करवाओ। कह रहा a change in mindset is therefore key. एक बदलाव हमारे दिमागी जो मनस्थिति में is therefore, इसलिए वो है कि बहुत इंपॉर्टेंट। किस चीज़ में? In not just tiding over problems, ना महज प्रॉब्लम्स में गुजारा करने के, टाइड ओवर करने के, सच एज जैसे कि फंडिंग एंड वेज डिलेज, पैसे की और मजदूरी में डिले की, देरी की। ना इन इन प्रॉब्लम्स को सिर्फ जो है टाइड ओवर करने के, के काम नहीं आएगा वो। कह रहे बट आल्सो साथ ही साथ in using them as an opportunity, use करने के उनको एक अपॉर्चुनिटी की तरह to address the slow down, address करने के लिए इस आर्थिक मंदी को। समझ गए? इन प्रॉब्लम्स को आर्थिक मंदी से की तरह के लिए हम यूज़ करेंगे, सिर्फ हमें गुजारा नहीं करना है इन प्रॉब्लम्स के दौरान। इसके लिए change in mindset is necessary. Tide over is again a phrasal verb. Part T की सीरीज में आप देखोगे खबरी पे, टाइड ओवर मतलब होता है गुजारा करके एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंच जाओ ना, मैनेज कर लो, तो आप टाइड ओवर कर लेते हो, ठीक है ना। चलिए कह रहे economist have pointed out to, economist ने point to point to pointed to किया है, इशारा किया है a slowing of rural consumption, एक मंदी की तरफ हमारे रूरल कंजम्पशन में, गांव में होने वाले उपभोग में, है ना, लोग कम पैसा खर्च करने वाले गाँव में, ऐसा इकोनॉमिस्ट ने पॉइंट आउट किया है। कह रहा which also has drag down the economy, जिसने साथ ही साथ इकोनॉमी को भी ड्रैग डाउन कर चुका है। ड्रैग मतलब खींचना, घसीटना, डाउन मतलब नीचे, जो कि हमारी इकोनॉमी को भी नीचे ला चुका है, ड्रैग डाउन करके, घसीट करके नीचे जो है बोझिल बना चुका है। कह रहा by paying wages adequately, wages को, मजदूरी को पे करके एडिक्वेटली जो है पर्याप्त रूप से, जो सफिशिएंटली, कह रहा ऑन टाइम, और वो भी टाइम के ऊपर, टू रूरल वर्कर, हमारे गांव के वर्कर्स को, कह रहा ऐसा करके the government could allow for more spending, जो गवर्नमेंट है ना वो अलाउ फॉर कर सकती है, वो इंतजाम कर सकती है और ज़्यादा स्पेंडिंग, और ज़्यादा खर्चे का, एंड कंजम्पशन, उपभोग का। अच्छा, और क्या कर सकती है? And stimulate the economy, economy को स्टिमुलेट कर सकती है, बढ़ावा दे सकती है, बूस्ट कर सकती है, स्पर कर सकती है। सारे सिनोनिम मैं आपको बता रहा हूँ, समझ गए? सिंपल सेंटेंसेज है, फास्ट प्रोसेस कर रहा हूँ, आप भी कोशिश करो इसी तरह से प्रोसेस करने की। बाय प्रपोजिशन के सारे आपने मेरे साथ देखे हैं ना यूसेस, उन्हीं यूसेस में से एक यूज हम यहाँ पे इस प्रपोजिशन का देख रहे हैं। Allow for is a phrasal verb. जब आप अलाउ फॉर करते हैं तो आप किसी चीज़ का एडवांस में इंतजाम करते हैं। जैसे मैं आपको बोलूँ Let's leave early today to allow for the traffic in our way. चलो थोड़ा जल्दी निकलते हैं ताकि अपने रास्ते में ट्रैफिक का हम पहले से इंतजाम करके चलें, है ना, अलाउ फॉर करके चलें। तो अलाउ फॉर मतलब पहले से आप सोच लो चलो ये हो जाएगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा हमें, समझे। स्टिमुलेट आपने देख लिया है। A more meaningful allocation for the scheme in the budget, कह रहा है एक और ज़्यादा सार्थक अलोकेशन जो है ना, जो घोषणा है पैसों की इस स्कीम में, इस बजट में स्कीम के, कह रहा है इज़ वो है, देयरफॉर इसलिए अ मच नीडेड इम्परेटिव, एक ऐसी इम्परेटिव, एक ऐसी नेसेसरी क्रूशियल कंडीशन जो है मच नीडेड, जिसकी आज बहुत ज़रूरत है। समझ गए इम्परेटिव क्या होता है? हर वो चीज़ एसेंशियल हो, क्रूशियल हो, नेसेसरी हो। सिंपल एडिटोरियल था, जा करके क्विज को सॉल्व करें। वी I Ps और एक्सक्लूसिव जिन लोगों को गोल्डन ग्रामर सीरीज़ ने नहीं देखा अभी तक, जिन्होंने नहीं देखा ना, पार्ट टू को जाकर के अभी चेकआउट करें। फिर मुलाकात लूँगा कल सुबह के एडिटोरियल के साथ। कुछ डाउट्स हो, क्वेरीज हो, नाराज़गी हो, खुशी हो, ज़रूर मुझे अपने कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो को आप ज़रूर जा कर के शेयर करें, जिन लोगों को नहीं पता अभी तक इस तरह का कंटेंट यूट्यूब पे अवेलेबल है, जाकर के उनको बताएं। फिर इजाज़त लूँगा आपसे, दे इजाज़त, साइनिंग आउट।